Hello guys, welcome to my channel English by Arjun sir. तो गाइस आज हम पढ़ेंगे NCERT पब्लिकेशन के class10 के एक बुक से footprintswithoutfeet के लेसन 6, ठीक है, themakingofascientist. इसका मतलब होता है गाइस कि कैसे किसी वैज्ञानिक को बनाया जाता है। मतलब अगर किसी को अगर वैज्ञानिक बनाना है तो क्या-क्या उसके साथ बचपन से उसके साथ कैसे रहना है, कैसे उसको मोटिवेट करना है, क्या-क्या करनी है, ठीक है गाइस, तो इसके विषय में आज हम पढ़ेंगे। चलिए आगे शुरू करते हैं। Richard Ebright has received the Searle Scholar Award at and the Schering Plough Award for Biochemistry and Molecular Biology. Richard Ebright ये एक वैज्ञानिक है गाइस, तो ये सर्ल स्कॉलर अवार्ड और स्करिंग प्लॉव अवार्ड बायोकेमिस्ट्री, जैव रसायन और मॉलिक्यूलर बायोलॉजी, आणविक जैव जीव विज्ञान में उन्होंने ये प्राइज पाए थे। It was his fascination for butterflies that open the world of science to him. ये उनका, अ, तितलियों के प्रति उनका आकर्षण था जो उन्हें विज्ञान की दुनिया में ले गया और विज्ञान की, विज्ञान के लिए उनका दुनिया जो है खुल गया। वो एक वैज्ञानिक बन गए। कैसे बने, चलिए इस सफ़र को हम लोग पढ़ेंगे। Read and find out how did a book become a turning point in Richard Ebright's life. कैसे एक किताब रिचर्ड इब्राइट्स लाइफ के जीवन को बदलता है, जीवन में उनका एक बदलाव आता है। How did his mother help him, उनकी माँ उन्हें किस प्रकार मदद की, देखिए पढ़ेंगे। At the age of 22, 22 साल की उम्र में, a former scout of year excited the scientific world with a new theory on how cells work. मतलब 25 साल की उम्र में, सॉरी 22 साल की उम्र में वो एक फॉर्मर स्काउट थे, मतलब भूतपूर्व स्काउट थे साल के, और उन्होंने क्या किया था, सेल्स वर्क, मतलब कैसे सेल्स काम करता है इसकी, इसकी थ्योरी पर उन्होंने काम किया था। ठीक है गाइस, कौन? Richard H Bright. Richard H Bright and his college roommate explained the theory in an article in the Proceedings of the National Academy of Science. Richard H Bright और इनके कॉलेज यानी कि इनके एक साथी ने, कॉलेज रूममेट मतलब उनके एक साथी ने, दोनों ने मिलकर के एक थ्योरी बनाया था जिसमें explain the theory in article in the Proceedings of the National Academy of Science. ठीक है, एक आर्टिकल के थ्योरी को समझाया था, ठीक है, किसमें, नेशनल एकेडमी ऑफ साइंस में। It was the first time this important scientific journal had ever published the work of college students. ये <clears throat> पहली बार था जब एक, जब एक महत्वपूर्ण वैज्ञानिक ने अपना Had ever published the work of college students, जिन्होंने पब्लिश किया था। In sports that would be like making the big leagues at the age of 15 and hitting a home run your first time at bat. इसका मतलब हुआ गाइस कि जैसे कि स्पोर्ट्स में पहली बार में ही कोई अच्छा परफॉर्मेंस कर जाए, पहली बार बैट पकड़ के ही कोई अच्छा परफॉर्मेंस कर जाए, तो वो बता रहा है। For Richard Ebright it was the first in a long string of achievements in science and other fields and it all started with butterflies. ये सभी कैसे हुए? ये सभी उपलब्ध उपलब्धियां उन्हें मिली साइंस में, अचीवमेंट्स मिले साइंस में एंड अदर फील्ड्स में और दूसरे फील्ड में भी। And it all started with butterflies. ये सभी तितलियों से शुरू होते हैं। कैसे? चलिए आगे पढ़ते हैं। An only child, Ebright grew up north of Reading, Pennsylvania. एक अकेले लड़के थे वो इब्राइट जो बड़े हुए। रीडिंग एक जगह का नाम है गाइस, रीडिंग एक जगह का नाम है। रीडिंग मतलब पढ़ना नहीं, रीडिंग मतलब जगह का नाम है, पेंसिल्वेनिया में, ठीक है। There was not much I could do there, he said. मेरे मेरे लिए कुछ ज़्यादा कुछ करने के लिए नहीं था। I certainly could not play football और baseball with a team of one, क्योंकि मैं अकेला था, तो अकेला था तो फुटबॉल और बेसबॉल खेलने के का तो सवाल ही पैदा नहीं होता है। But there was one thing I could do, collect things. लेकिन एक एक चीज़ था जो मैं करता था, वो था कलेक्ट थिंग्स। कलेक्ट थिंग्स यानी चीज़ों को इकट्ठा करना। So he did, so he did and did he ever ever. तो करते गए करते गए, बिगिनिंग इन किंडरगार्टन। किंडरगार्टन मतलब केजी के क्लास में जब थे, Ebright collected butterflies with the same determination that has marked all his activities. Ebright क्या करते थे? तितलियों को इकट्ठा करते थे एक ही प्रजाति के, that has marked all his activities, जो उनकी एक्टिविटीज़ को चिन्हित करता था। ही ऑल्सो कलेक्टेड रॉक्स, पत्थर भी कलेक्ट करते थे, फॉसिल्स, जीवाश्म ईंधन, कीड़ों के हड्डी वगैरह ये सब, कीड़ों के अवशेष एंड कॉइन्स और सिक्के भी। He became an eager astronomer to sometimes star gazing all night. वो कभी कभी रात रात को क्या होता था, तारों को भी देखते रहते थे। ईगर एस्ट्रोनोमर भी थे, ठीक है। Sometimes star gazing all night. चलिए आगे। From the first he had a driving curiosity. Driving curiosity ये उनका एक कैरेक्टर था, ड्राइविंग क्यूरियोसिटी, ठीक है। तो ड्राइविंग क्यूरियोसिटी क्या है? किसी भी चीज़ को जानने की तीव्र जिज्ञासा, उसको क्या कहते हैं? ड्राइविंग क्यूरियोसिटी कहते हैं। Along with a bright mind, एक और उनके पास था ब्राइट माइंड, ठीक है गाइस।
He also had a mother who encouraged his interest in learning. उनकी माँ भी थी जो उन्हें उनके सीखने में उन्हें प्रोत्साहित करती थी, उन्हें हिम्मत देती थी। She took him on trips, bought him telescopes. वो उन्हें रास्ता दिखाती थी, टिप्स बताती थी, टेलीस्कोप लाती थी, माइक्रोस्कोप्स लाती थी, कैमराज लाती थी, माउंटिंग मटेरियल्स लाती थी and other equipment and help him in many other ways, जो उन्हें बहुत सारी मदद करते थे उन वो चीज़ें। I was his only companion until he started school. मैं ही उसकी साथी थी जब से इसने स्कूल स्टार्ट किया, उसकी माँ कहती हैं। His mother said after after that I would bring some friends for him. इसके बाद मैं कुछ दोस्त लाई। But at night we we just did things together. Richie was my whole life after his father died when Richie was in third grade. But at night we just we just did things together. रात को हम लोग एक साथ होते हैं। Richie was my whole life. Richie Richie ही मेरा पूरा जीवन है, मतलब रिचर्ड इब्राइट को कह रही हैं वो ही मेरा जीवन है। And his father died when Richie was in third grade. उसके पिताजी की मौत हो जाती है जब वो तीसरे ग्रेड में होते हैं। कौन कह रही हैं? रिचर्ड ई ब्राइट की माँ कह रही हैं। ठीक है गाइस, आगे बढ़ते हैं। She and her son spent almost every evening at the dining room. वो उसके बेटे हर शाम को डाइनिंग रूम में अपना कुछ समय व्यतीत करते थे। If he did not have not if he did not have things to do, जब उनके पास कुछ करने के लिए नहीं होता था। I found work for him. If he did not have things to do, जब उसके पास करने के लिए कुछ नहीं होता था। I found work for him, मैं इसके लिए कोई काम खोजती थी। नॉट फिजिकल वर्क, मतलब काम का मतलब कोई फिजिकल वर्क नहीं, बट लर्निंग थिंग्स, चीज़ों को सीखने के काम, ठीक है नहीं, चीज़ों को सीखने का काम मैं उसके लिए खोजती रहती थी। हिज मदर सेड, उसकी माँ <clears throat> बोली। ही लाइक्ड इट, वो उसे पसंद करता था। ही वांटेड टू लर्न, वो सीखना चाहता था। एंड लर्न ही डिड, वो सीखता गया। He earned top grades in school, उसने स्कूल में टॉप ग्रेड्स पाए। On every day things he was just like every other kid, his mother said. और रोज की रोज on every day things he was just like ever every other kid. और रोज की तरह जो उसको जो भी पसंद होता हो, हो, होता था मैं उसको ला करके देती थी। हिज मदर सेड, उसकी माँ बोली। By the time he was in the second grade, जब वो सेकेंड ग्रेड यानी सेकेंड क्लास में था, टू क्लास में था, Ebright had collected all 25 species of butterflies found around his hometown. उसने तितलियों के 25 प्रजातियों को खोजा अपने होम टाउन से। सी फॉलोइंग वर्क, उसने क्या क्या खोजा था देखिए आप।
<coughs> Species and sub species of butterflies collected in 6 weeks in Reading, Pennsylvania. देखिए 6 वीक्स में उसने कौन-कौन से बटरफ्लाइज को खोजा था, ठीक है, देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। इसमें आपका मोनार्क है जिसका जिक्र आएगा इसमें, ठीक है, ठीक है ना, वाइसरॉय, ये दो बटरफ्लाई का जिक्र इसमें आएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। That probably would have been the end of my butterfly collecting, he said. उसके बाद बटरफ्लाई कलेक्ट करते करते वो बोर हो चुके थे, उनका मन नहीं लगता था। But then my mother got me a children's book called the Travels of Monarch 10। इसके बाद जब उनका जब इंटरेस्ट खत्म होने लगा तो उनकी माँ ने उन्हें ये एक बुक ला करके दिया जिसका नाम था the travels of monarch 10। यानी इस बुक से उन, उनके मन में जो इंटरेस्ट था वो और ज़्यादा बढ़ गया। That book which told how monarch butterflies migrate to Central America. याद रखिएगा ये बुक किससे रिलेटेड था कि कैसे मोनार्क बटरफ्लाई जो हैं माइग्रेट करते हैं सेंट्रल अमेरिका तक, है कि नहीं, मतलब एक देश से दूसरे देश कैसे माइग्रेट करते हैं। यही बुक जो, बुक जो था साइंस में उनका जो है जिज्ञासा बढ़ा दिया, ठीक है गाइस। तो इस पॉइंट को नोट कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। At the end of the book, book के अंत में readers were invited to help study butterfly migrations. Book के अंत में जो रीडर्स जो होते हैं were invited to help study butterfly. अब बुक के अंत में लिखा था कि जो भी रीडर्स हैं उनको इनवाइटेड किया जाता है बटरफ्लाई को स्टडी करने की मदद में, migration. They were asked to tag butterflies for research by doctor Frederick. उन्हें कहा जाता, कहा गया था कि जो भी बटरफ्लाइज वो रखे हैं उसको टैग करें। टैग का मतलब मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे ये आपका हो गया बटरफ्लाई, ठीक है गाइस, बटरफ्लाइज हो गया। तो यहाँ पे एक टैगिंग किया जाता था, कुछ नाम वगैरह लिख करके, 1 2 कुछ नंबर लिख करके, कुछ हल्का सा स्टिकर चिपका कर उसको टैगिंग किया जाता था, ठीक है, जिसको कहते हैं क्या गाइस, टैगिंग करना। तो डॉक्टर फ्रेडरिक का ये काम था कि टैग करना। They were asked to tag butterflies for research by Doctor Frederick A. Urquhart of the University of Toronto. Toronto की यूनिवर्सिटी फ्रेडरिक ए उर्कुहैट, इस उनका नाम क्या था जिन्होंने ये टैगिंग वाला सिस्टम शुरू किया था, डॉक्टर फ्रेडरिक ए उर्कुहैट। कौन, कौन से यूनिवर्सिटी के क्या थे, डॉक्टर थे कौन से यूनिवर्सिटी के, of the University of the Toronto Canada, Canada के तो इवराइट्स क्या करते हैं, Ebright's mother wrote to doctor Urquhart, तो उर्कुहैट को, अ, उनकी माँ लिखती हैं, and soon Ebright was attacking, attaching light adhesive tags to the wings of the monarchs. Anyone who found a tagged butterfly was asked to send the tag to Doctor Urquhart. उसके बाद वो क्या करते हैं, <clears throat> विंग्स यानी उसके पंख में टैग, टैगिंग करते हैं। अ, और उसके बाद, अ, anyone who found a tagged butterfly was asked to send the tag to, जिसे भी ये टैग मिले उस टैग को, अ, डॉक्टर उर्कुहैट के पास पहुंचा दे, उनकी माँ लिखती हैं। The butterfly collecting season around, uh, Reading last 6 weeks in late summer. अब देखिए बटरफ्लाई कलेक्टिंग सीजन जो था अंतिम छः सप्ते, अ, सप्ताह तक चला। सी ग्राफ बिलो, यहाँ पे देखिए ये ग्राफ है, ठीक है guys. If you are going to chase them one by one you won't catch very many. अगर वन बाय वन करेंगे तो ज़्यादा पकड़ नहीं पाएंगे। So the next step of Ebright was to raise a flock of butterflies. अब दूसरा इनका जो था, raise a flock of, raise का मतलब होता है पालना, ठीक है गाइस। रेज का मतलब क्या होता है, रेज का मतलब, रेज का मतलब होता है क्या, पालना, ठीक है, मतलब किसी भी चीज़ को पालना का मतलब क्या होता है, रेज, ठीक है गाइस। चलिए, a flock of butterflies you would catch a female monarch. वो क्या किए, एक फीमेल मोनार्क को पकड़े, टेक हर एग्स, उसके अंडे को निकाले, and raise them in his, in his basement through their life cycle. और जैसे लाइफ, लाइफ, लाइफ साइकिल होता है बटरफ्लाइज का, फ्रॉम एग टू कैटरपिलर, ये तो साइंस में पढ़ने को मिलता है गाइस। एग से कैटरपिलर, कैटरपिलर से पुपा, पुपा से एडल्ट बटरफ्लाई, ठीक है। Then you tag the butterflies, उसके बाद बटरफ्लाई को टैग करते हैं। Then, then he would tag the butterflies wings and let them go, उसके बाद उड़ा देते हैं। For several years his basement was home to thousands of monarchs in different stages of development. अब देखिए, तो ऐसे ऐसे करके वो बहुत सारे मोनार्क्स जो थे उड़े, मतलब बढ़ने लगे, उनकी संख्या टैगिंग करके उड़ाते गए। चलिए, eventually I began to lose interest in tagging but-, tagging butterflies. उसके बाद फिर इनका जो था बटरफ्लाइज को, अ, ये करने का, टैगिंग करने का, फिर इनका इंटरेस्ट खत्म होने लगा। It's tedious and there is not much feedback. Tedious का मतलब बोरिंग, ठीक है, टेडियस का मतलब मीन्स क्या होता है, बोरिंग। इवराइट बोले, in all the time I did, हर समय ये करता रहता था। ही लाफ्ड, हंसे। Only two butterflies I tagged were recaptured. दो बटरफ्लाइज को अभी तक टैग किया है, and they were not more than 75 miles from where I lived. यहाँ से 75 माइल्स हैं डॉक्टर उर्कुहैट का जो, अ, यूनिवर्सिटी है, ठीक है गाइस। तो ऐसे वो उब गए थे उस, इस काम से। अब देखिए कैसे ये मोटिवेट होते हैं आगे। Then in the Seventeenth grade he got a hint of what real science is when he entered a county science fair. County science fair मतलब एक साइंस का एक कंपटीशन होता है जिसमें लोग अपने अपने एक्सपेरिमेंट्स को रिप्रेजेंट करते हैं। तो गए और वहाँ वो हार गए। County science fair and lost. It was really a sad feeling to sit there and not get anything while everybody else had won something. वो हार गए थे और देख रहे थे सबको कुछ ना कुछ मिल रहा है और शांत वो बैठे थे। इब्राइट सेड, इब्राइट बोले, his entry was slides of frog tissues. उनकी एंट्री क्या थी? फ्रॉग टिश्यूज, मतलब मेंढकों के टिश्यूज को। While he showed under a microscope, जहाँ पे वो माइक्रोस्कोप के अंदर वो दिखाए थे मेंढकों के क्या टिश्यूज को। He realised the winners had tried to do real experiments, not simply make a neat display. तो सिर्फ अपना एक्सपेरिमेंट दिखाए थे, उसको करके नहीं दिखाए थे, कुछ नया मतलब कुछ उसका आउटकम्स नहीं था। ऑलरेडी द कॉम्पिटिटिव स्पिरिट, अब देखिए यहाँ पे उनका एक और एडवांटेज, उनका एक और गुण था, वो क्या था? कॉम्पिटिटिव स्पिरिट, ठीक है, competitive spirit that drives Richard Ebright was appearing. जो ये बताता है कि रिचर्ड इब्राइट क्या थे, अपीयरिंग है, यानी कि उन्होंने इस बात से, इससे वो मोटिवेट हुए। I knew that for the next year's fair I would have to do a real experiment. अब बोले कि अगली साल, अगले साल के फेयर में मैं एक रियल एक्सपेरिमेंट करूंगा। He said, वो बोले, the subject I knew most about was the insect work I would been doing in the past several years. जिस सब्जेक्ट के बारे में मैं जानता हूँ उसी सब्जेक्ट के बारे में मैं काम करूँगा जो पिछले साल में मैं छोड़ दिया था। So he wrote to doctor Urquhart for ideas. इसीलिए वो डॉक्टर इक्वेट को लिखते हैं। And back came a stack of suggestion for experiments. Those kept Ebright busy all through high school and led to praise projects in county and international science fairs. जिसके चलते उन्हें बहुत बड़ी ख्याति प्राप्त हुई और उसके बाद और प्राइड प्रोजेक्ट पर काम करने लगे काउंटी और इंटरनेशनल साइंस फेयर्स में, ठीक है। फॉर his एट ग्रेड, जब वो एट क्लास में गए, Ebright try to find the cause of a viral disease that kills nearly all monarch caterpillars every few years. जब वो एट क्लास में गए यहाँ पे गए तो उन्होंने क्या किया, तो एक वायरल बीमारी थी मोनार्क मोनार्क बटर बटरफ्लाई की, है कि जो मोनार्क कैटरपिलर मर जाते थे, तो उसका कारण जानना चाहा। Ebright thought the disease might be carried by a beetle. Ebright, Ebright का मानना था कि जो बीमारी है तितलियों का वो बीटल द्वारा क्या होते हैं, बढ़ते हैं। He tried raising caterpillars in the presence of beetles.
<clears throat> ही ट्राइड रेजिंग कैटरपिलर्स का, तो कैटरपिलर पालना शुरू किए और वहाँ पे बीटल्स को भी ला करके रखे, ठीक है। I did not get any real results, मुझे तो ऐसा कोई रिजल्ट मिला नहीं। ही सेड, वो बोले, but I went ahead and showed that I had tried the experiment this time I won. और इसके बाद इनका एक्सपेरिमेंट जो था वो जीत गए थे। The next year his science fair project was testing the theory that viceroy butterflies copy monarchs. अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिख रहा है कि वाइस रॉय एक बटरफ्लाई हैं जो मोनार्क का कॉपी करते हैं। The theory was that viceroys look like monarchs because monarchs do not taste good to birds. अब देखिए यहाँ पे ये बता रहा है कि थ्योरी ये बताती है कि वाइस रॉय मोनार्क की तरह दिखना चाहते हैं क्योंकि, अ, मोनार्क्स को कोई चिड़िया खाती नहीं है, ठीक है। Not don't taste good to birds मतलब मोनार्क्स को कोई पक्षी नहीं खाते हैं। Viceroys on the other hand, भाई वाइस रॉयस दूसरी ओर do taste good to birds, अच्छा अच्छे लगते हैं वाइस रॉय, ठीक है, इसीलिए पक्षी उन्हें खा जाते हैं। तो इस पर एक्सपेरिमेंट करते हैं, समझ रहे हैं। एक बार और सुनिए, वाइस रॉय एक तितलियों के प्रजाति हैं जो चाहते हैं मोनार्क जैसा बनने के लिए। क्यों चाहते हैं? क्योंकि मोनार्क को पक्षी नहीं खाती है, ठीक है। मोनार्क को पक्षी लिखा ना, monarch do not taste good to birds, monarch को बटरफ्लाइज नहीं खाते हैं, वही वाइस रॉय को खाते हैं, ठीक है, वाइस रॉय को खाते हैं, ठीक है, वाइस रॉय को पक्षी खाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए वाइस रॉय जो है मोनार्क की तरह बनना चाहते हैं। ये उनका एक्सपेरिमेंट था, तो उसमें क्या उन्होंने बताया, so the more they look like monarchs the less likely they are to become a bird's dinner. जितना वो मोनार्क की तरह दिखेंगे उतना ही वो बर्ड्स का डिनर कम बनेंगे, यानी कि जितना, जितना वो मोनार्क की तरह दिखेंगे उतना पक्षी उनको कम उनका भोजन बनाएगी। Ebright's project was to see whether in fact birds should eat monarchs. तो इब्राइट ने अपने प्रोजेक्ट में ये बताया कि चिड़िया तो मोनार्क्स को भी खा जाएंगी। He found that a starling would not eat ordinary bird food, it would eat all the monarchs it could get. जितने भी मोनार्क दिया जाता था वो खा जाते थे। Ebright said later research by other people show that viceroy probably do copy the monarch. This project was placed in the zoology division and third overall in the county science fair. तो उन्होंने प्रोजेक्ट में ये बताया कि ऐसा कुछ नहीं है, वाइसरॉय को भी खा रही हैं तितलियां और मोनार्क्स बटरफ्लाइज को भी खा रही हैं। पक्षी हैं, पक्षी जो हैं मोनार्क बटरफ्लाइज को भी खा रहे हैं और वाइसरॉय बटरफ्लाइज को भी खा रहे हैं। तो इस प्रोजेक्ट में उनको फर्स्ट प्लेस मिला जूलॉजी में और काउंटी साइंस फेयर में थर्ड डिवीजन मिला। चलिए, अच्छा परफॉर्मेंस था तभी तो थर्ड डिवीजन, थर्ड डिवीजन मिला। तो आगे देखिए क्या होता है।
इन हिज सेकेंड ईयर, ठीक है, इन हिज सेकेंड ईयर। अब देखिए सेकेंड ईयर का मतलब second year in high school, in his second year in high school. तो यहाँ पे देखिए देखिए यहाँ पे नेक्स्ट ईयर का मतलब है, ध्यान से समझिएगा पहले। देखिए गाइस यहाँ पे आपने देखा एट ग्रेड, ठीक है, फिर इसके बाद आपने देखा नेक्स्ट ईयर, ठीक है। इसमें अंतर क्या है? अंतर इसमें यही है गाइस कि एट ग्रेड के बाद नेक्स्ट ईयर होगा नाइन्थ क्लास, इसके बाद और प्रोजेक्ट में उन्होंने ये जूलॉजी में फर्स्ट डिवीजन पाया, काउंटी साइंस फेयर में थर्ड डिवीजन पाया। सेकेंड ईयर, सेकेंड ईयर का मतलब होता है class10, ठीक है, in high school. Richard Ebright began the research that led to his discovery of an unknown insect hormone. अब रिचर्ड इब्राइट क्या एक रिसर्च था एक अननोन इंसेक्ट हार्मोन पे, मतलब एक कीड़ा के हार्मोन पे। Indirectly it also led to his new theory on the life of cells, ठीक है। द क्वेश्चन, प्रश्न क्या था? He tried to answer was simple. What is the purpose of the 12 teeny gold spots on a monarch pupa? अब देखिए ये जो ब-, इनका क्या था, जैसे कि मान के चले ये मोनार्क प्यूपा है, ठीक है, ये आपका तितली हो गई मोनार्क, ठीक है। इसमें क्या है, he tried to answer was simple, what is the purpose of the 12 teeny gold spots in a monarch pupa. Monarch के प्यूपा में, प्यूपा जो होता है इस टाइप का, देखिएगा इस टाइप का कैटरपिलर टाइप का प्यूपा होता है, ठीक है। इसमें, इसमें 12 ऐसे छोटे-छोटे स्पॉट्स क्यों होते हैं? मतलब जो, अ, तितलियों के जो पीपा होता है, पीपा के बाद बटरफ्लाई बनती है, इसमें बारह बारह ये बारह स्पॉट्स क्यों होता है ऐसे दाग? तो यही उनका एक्सपेरिमेंट था। Everyone assumed that the spots were just ornamental. सभी लोग ये मानते थे कि वो एक जस्ट वैसे ही देता है, मतलब, हम्म, अच्छा दिखने के लिए ऑर्नामेंटल, मतलब Ebright said, but doctor Rickard did not believe it. लेकिन डॉक्टर रिकार्ड इस पर विश्वास नहीं करते थे। टू फाइंड द आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर पाने के लिए Ebright and another excellent science student first had to build a device that showed that the spots were producing a hormone necessary for the butterfly's full development. Doctor Ebright और उनके कुछ साइंस स्टूडेंट ने ये डिस्कवर, एक, एक डिवाइस डिस्कवर किया जिसके जरिए उन्होंने ये पाया कि जो, अ, ब्लैक स्पॉट है वो उन, उसका काम क्या है, प्रोड्यूसिंग अ हार्मोन। एक हार्मोन बनाने, बनाने के लिए वैसे ब्लैक स्पॉट्स होते हैं जो बटरफ्लाइज के डेवलपमेंट में कारगर साबित होते हैं। समझ गए गाइस, खोज लिए उन्होंने। This project won Ebright first place in the county fair. देखिए ठीक है, तो इस प्रोजेक्ट से उन्हों-, उनको क्या मिला, फर्स्ट प्लेस मिला किसमें? काउंटी साइंस फेयर में। And entry into the international science, अब अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान एंड इंजीनियरिंग फेयर में उन्हें क्या मिला? प्रवेश मिल गया। There he, there he won third place for zoology, यहाँ वो जूलॉजी में थर्ड प्लेस मिला। He also got a chance to work during the summer, अब उन्हें गर्मी में काम करने के लिए एक चांस मिल गया था at the entomology laboratory of the Walter Reed Army Institute of Research. ठीक है, Walter Reed Army Institute of Research में उन्हें काम करने का मौका मिल गया एंटोमोलॉजी लेबोरेटरी में। ठीक है, इंस्टीट्यूट के ऑफ रिसर्च के एंटोमोलॉजी लेबोरेटरी में। याद रखिएगा, जब उन्हें काउंटी साइंस फेयर में फर्स्ट डिवीजन प्राप्त हुआ तो उन्हें कहाँ काम मिला समर में? एंटोमोलॉजी लेबोरेटरी जगह का नाम है क्या, कौन सा डिपार्ट मिला था और कहाँ मिला था? Walter Reed Army Institute of Research. ठीक है, as a high school junior, as a high school junior Richard Ebright continue his advanced experiments on the monarch pupa. High school junior में रिचर्ड इब्राइट अपने काम, अपने अनुभव को जारी रखे मोनार्क पीपा पे। That year his project won first place at the international science fair and gave him another. अब देखिए यहाँ पे इंटरनेशनल साइंस फेयर में भी उन्होंने, उन्हें फर्स्ट प्लेस मिला मोनार्क पीपा पे एक्सपेरिमेंट करने पर, and gave him another chance to work in the army laboratory during the summer. अब आर्मी लेबोरेटरी में उन्हें भी काम करने के लिए समर में फिर से दोबारा चांस मिल गया। In his senior high school junior, देखिए हाई स्कूल जूनियर का मतलब सेकेंड ईयर मतलब क्या था? टेंथ। हाई स्कूल जूनियर मतलब इलेवेंथ, और देखिए यहाँ पे इन सीनियर ईयर मतलब क्या? ट्वेल्थ। ठीक है, He went a step further. He grew cells from a monarch's wing in a culture and showed that the cells would divide and develop into normal butterfly wing scales only if they were fed the hormone from the gold spots. <clears throat> अब देखिए ट्वेल्थ में उन्हें क्या मिला? He went a step further, एक उन्हें मिला एक कदम। He grew cells from a monarch's wing, वो, अ, सेल्स को बढ़ाने लगे मोनार्क विंग से in a culture and showed that, और उन्हें और दिखाया that the cells would divide and develop into normal butterfly wing scales only if they were fed the hormone from the gold spots. अब देखिए पीपा के गोल्ड स्पॉट्स में अगर हार्मोन अगर दिया जाए तो बटरफ्लाई तेजी से बढ़ती हैं। ये उनका एक्सपेरिमेंट था। दैट प्रोजेक्ट, तो ये उनका जो एक्सपेरिमेंट था सफल भी हुआ और जिसके चलते that project won first place for zoology at the international fair. तो इंटरनेशनल फेयर, जूलॉजी के इंटरनेशनल फेयर में उन्हें ये उपाधि मिली, फर्स्ट प्राइज मिला जूलॉजी में। He spend the summer after graduation, graduation के बाद वे अपना समय जो है सम, अ, जो स, स, summer, he spend the summer after graduation ग्रेजुएशन के बाद वो अपना समय समर में बिताए, doing further work at the army laboratory and at the laboratory of the US Department of Agriculture. उसके बाद एग्रीकल्चर के यूएस डिपार्टमेंट में वो काम करने लगे। The following summer after his freshman year at Harvard, freshman year का मतलब फर्स्ट ईयर ग्रेजुएशन का जो होता है, at Harvard University Ebright went back to the laboratory of the Department of Agriculture. Ebright चले गए डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर में and did more work on the hormone from the gold spots, और उसके गोल्ड स्पॉट्स पे और काम करने लगे using the laboratory sophisticated instruments. वहाँ पे जो उनको उपलब्ध थे यंत्र, उसके द्वारा, प्रयोगशाला के यंत्रों द्वारा he was able to identify the hormones chemical structure. उसके बाद हार्मोन्स का केमिकल स्ट्रक्चर पर वो काम करने लगे। A year and a half later during his junior year, freshman year का मतलब पार्ट वन ग्रेजुएशन का, जूनियर ईयर का मतलब part two, Ebright got the idea for his new theory about cell life. उन्हें सेल लाइफ के बारे में एक नई थ्योरी के बारे में जानकारी मिली। It came while he was looking at X-ray photos of the chemical structure of a hormone. तब मिला जब वो एक्सरे की तरफ ध्यान से देख रहे थे, ठीक है, एक्सरे फोटोज देख रहे थे हार्मोन के केमिकल स्ट्रक्चर को, तब उन्हें मिला। क्या मिला? When he saw those photos, जब इस फोटो को वो देखे, इब्राइट did not shout, चिल्लाए नहीं, यूरेका और even I have got it, but he believed that along with his findings about insect hormones, the photos gave him the answer to one of the biology's puzzles. उनको बायोलॉजी का पजल्स का आंसर मिल गया था, how the cell can read the blueprint of its DNA. Blueprint कैसे सेल जो है पहचाना जाता है डीएनए के ब्लूप्रिंट से, ठीक है। डीएनए क्या है? DNA is a substance in the nucleus of a cell, ठीक है। न्यूक्लियस के, सेल के न्यूक्लियस में क्या होता है? डीएनए होता है, ठीक है। दैट कंट्रोल्स हेरिडिटी, जो आनुवंशिकता को नियंत्रित करता है, ठीक है। It determines the form and function of cell, a cell. वो क्या करता है? सेल के फंक्शन और फॉर्म को डिटरमाइन करता है, दर्शाता है। Thus DNA is the blueprint for life, इसीलिए डीएनए को ब्लूप्रिंट कहा जाता है जीवन का। देखिए आगे, Ebright and his college roommate, Ebright और कॉलेज के रूममेट जेम्स आर वोंग, ठीक है। तो कौन थे इब्राइट के college roommate? James R Wong worked all that night drawing pictures and constructing plastic models of molecules to show how could it, how it could happen. दोनों रातों रात प्लास्टिक मॉडल्स बनाते बनाते काम कर रहे थे। Together the latter wrote the paper that explain the theory. उसके बाद वो थ्योरी एक पेपर पर लिखे थ्योरी को। Surprising, no one know.
Knew him. Richard Ebright graduated from Harvard with highest honours. कोई इसे नहीं जानता था। रिचार्ड ने ग्रेजुएट, ग्रेजुएट किए हाईएस्ट ऑनर्स से, second in his class of 15, पूरे क्लास में सेकंड आए थे 1510 स्टूडेंट में। Ebright went to become a graduate student researcher at Harvard Medical School. Medical school में वो ग्रेजुएट हुए। There he began doing experiments to test his theory. उसके बाद वहाँ अपने एक्सपेरिमेंट्स करने लगे अपने थ्योरी को टेस्ट करने के लिए। <clears throat> If the theory proves correct, अगर थ्योरी सही होती है, साबित होती है, it will be a big step towards understanding the process of life. जीवन के लाइफ प्रोसेस को समझने के लिए ये एक बहुत बड़ा कदम होगा। It might also lead to new ideas for preventing some types of cancer and other diseases. वैसा मानते थे कि कैंसर और कुछ खतरनाक बीमारियों से बचने के लिए भी रास्ते खुल जाएँगे। All of this is possible because of Ebright scientific curiosity. अब देखिए साइंटिफिक क्यूरियोसिटी, ये भी उनका क्या था, उनका गुण था, उनका कैरेक्टरिस्टिक्स था क्या इब्राइट्स का, साइंटिफिक क्यूरियोसिटी, ठीक है। His high school research into the purpose of the spots on a monarch pupa eventually led him to his theory about cell life. उनका हाई स्कूल का रिसर्च जो था पीपा को लेकर के, मोनार्क पीपा को लेकर के, उनके, ए, सेल लाइफ के बारे में वो बहुत आगे बढ़ गया, ठीक है। Eventually led him. Richard Ebright has been interested in science since he first began collecting butterflies. अब यहाँ पे ब्रीफ डिस्कशन दिया है। रिचार्ड इब्राइट इंटरेस्टेड साइंस में इंटरेस्टेड थे, इसलिए पहले वो बटरफ्लाइज कलेक्ट किए, but not so deeply that he has not time for other interest. लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि दूसरे काम के लिए वो समय नहीं निकालते थे। Ebright also became a champion debater and public speaker. एक पब्लिक स्पीकर भी थे and a good canoeist. Canoeist का मतलब बोट जो चलाते हैं, ठीक है। And all round outdoors person, बाहर में सब लोग उन्हें पहचानते थे, हर काम में वो आगे थे। He is also an expert photographer, photographer भी थे, particularly of nature and scientific exhibits, ये सबके फोटो खींचते थे। In high school Richard Ebright was a straight A student. Straight A मतलब A grade student, because learning was easy, उनके लिए सीखना बहुत आसान था। He turned a lot of his energy towards the debating and model United Nations clubs. ठीक है, डिबेट वगैरह करने के लिए मॉडल यूनाइटेड नेशन क्लब्स में जाते थे। He also found someone to admire. देखिए वो मतलब खोजते थे किसी को ताकि जो उनको एडमायर करे, है कि नहीं, उनका साथ दे। Richard A Wiederer, his social studies teacher. ये कौन थे, उन्हें जो प्रोत्साहित करते थे, Richard A Wiederer, an adviser to both clubs. Mister Wiederer was the perfect person for me. Then उसके बारे में वो कहते हैं ये बता रहे हैं वो कौन, रिचर्ड इब्राइट सब बता रहे हैं कि वही उन, उन्हें मतलब मोटिवेट किए, इंस्पायर किए। He open my mind to new ideas, वही मुझे नए नए आइडियाज़ कैसे मेरा दिमाग वही खोले। इब्राइट सेड, इब्राइट बोल रहे हैं Richard would always give that extra effort. Mister Urer से मिस्टर उडर बोल रहे हैं रिचार्ड हमेशा अपना अतिरिक्त बल लगाता है, ठीक है। What pleased me was here was this person who put in 3 or 4 hours at night doing debates research besides doing all his research with the butterflies and his other interest. रात को तीन-तीन घंटे चार-चार घंटे वो डिबेट करता था बटरफ्लाइज के ऊपर, ठीक है, उसका इंटरेस्ट मैं देखता था। रिचार्ड वाज कॉम्पिटिटिव, रिचार्ड क्या है, एक प्रतियोगी है। मिस्टर उडर कंटिन्यू, फिर वो बोलते हैं but not in a bad sense, bad sense में नहीं, ये मतलब वो सकारात्मक है, नकारात्मक बिल्कुल नहीं। Explain Richard was not interested in winning for winning sake और winning to get a prize. Richard कभी भी, रिचार्ड कभी भी प्राइज के लिए काम नहीं किया। Rather he was winning because he wanted to do the best job he could. वो जीतता इसलिए है क्योंकि वो अपने काम में काम को हमेशा अच्छे तरीके से करता है, इसीलिए अच्छे प्राइज उसको मिलते हैं। फॉर द राइट रीजन्स, अच्छे कारण के लिए। He wants to be the best, इसीलिए वो अच्छा है। And that is one of the ingredients in the making of a scientist. और यही एक साइंटिस्ट बनने के लिए कारगर होना चाहिए। साइंटिस्ट बनने के लिए यही चीज़ें पर्याप्त होनी चाहिए ताकि उसके अंदर जिज्ञासा हो, क्यूरियोसिटी हो, ठीक है। Start with a first rate mind, अपना एकाग्र चित्ता के साथ शुरुआत करें। ऐड क्यूरियोसिटी, जिज्ञासा उसमें मिला दे। And mix in the will to win the win for the right reasons, सही कारण के लिए जीते। Ebright has this qualities, Ebright के पास ये सभी क्वालिटीज हैं। From the time the book the travels of Monarch X open the world of science to him, तो विज्ञान के लिए दुनिया कौन सा किताब, कौन सी किताब थी जो उनके लिए विज्ञान की दुनिया को खोल दी थी, वो किताब थी the travels of Monarch X या 10। Richard Ebright has never lost his scientific curiosity. Richard Ebright ने अपने विज्ञान के क्यूरियोसिटी को कभी खोया नहीं था। तो ये हैं हमारे, ठीक है गाइस, ये हैं हमारे रॉबर्ट डब्ल्यू पीटरसन जिन्होंने इस कहानी को लिखा है। तो आप समझ गए गाइस क्या-क्या उनके पास क्वालिटी थे, कि सब उनके क्वालिटी थे। क्यूरियोसिटी, साइंटिफिक क्यूरियोसिटी है कि नहीं, फर्स्ट रेट माइंड, ठीक है। तो एक वैज्ञानिक बनने के लिए यही सभी चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है। आई होप कि वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। यदि वीडियो अच्छी लगे, यदि वीडियो आपको समझ में आई हो तो लाइक कीजिएगा, वीडियो समझ में नहीं आई हो तो लाइक मत कीजिएगा, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। और अगर आई हो तो गाइज लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि हर लेसन का एक्सप्लेनेशन आपको मिलता रहे पर डे। तब तक के लिए मिलते हैं गाइस अगली वीडियो के साथ। Take care, good bye.